कि अपने फेमिली होप की सब बढ़िये होंगे सो गाइज आज है एक स्पेशल दिन और मैं जा रहा हूं एक शोरों पे जहां पर हम लेंगे नए बाइट की डिलिवरी जो कि मेरे दोस्त ने पर्चेस की है और अब वो क्या बाइट है कौन सी बाइट है कौन सा मोडल है वो सब जानने के लिए बने रहे हैं वीडियो में और मिलते हैं सिधा बाइट पे सो गाइज फाइनली हम निकल चुके है अपनी मनजिल के और मैं हूँ अपने बूसा पे दर्शन भाई आ रहे है जीटी लेके और बाकी लोग है वो कार से आ रहे है तो मैं और दर्शन भाई निकल चुके है और दूसरे जो लोग है वो दूसरी कार में आ रहे हैं और आज हम लेने जा रहे हैं नए बाइक की डिलिवरी जो गाईज आपको पता ही होगा की लास्ट यर 2020 में एंड में में एक बाइक पर्चेज किया था तो मेरा एक दोस्त है वो भी मेरे साथ वो बाइक पर्चेज करने के लिए आया था और वहां से रीटन में वही चला के लाया था वो बाइक को तब से वो उस बाइक का दीवाना हो गया था और उसको चेज कर रहा था कि ये बाइक लेना ही लेना है फाइनली थोड़े टाइम पहले उसने वो बाइक बुक करवाया और आज उसकी डिलिवरी लेने फाइनली हम जा रहा है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देख लीजिए आई बटन में लिंक आ रहा है तो शायद आपको थोड़ा सा हिंट मिल जाए कि आज मैं कौन सा बाइक परचेस करने जा रहा हूँ वेसे अभी बहुत सारे वेहिकल्स में काफी सारा वेटिंग जल रहा है क्योंकि वो जो चिप की शॉर्ट सप्लय है उसके इसाब से प्रोडक्शन लाइन पूरा ठप पड़ा है और काफी दिक्कत आ रही है क्योंकि जो इलेक्ट्रोनिक्स है उसको उपरेट करने के लिए वो चिप बहुत ही ज़रूरी है और उसकी बहुत ही शॉर्ट सप्लय चल रही है यहां पर हमारे शहर के बाइपास का काम चल रहा है इसलिए पूरा रोड जो इसमें बहुत ही सारे ग्रेवेल्स है और ग्रेवेल्स में बहुत ही सोच समझ कर और संभाल कर बाइक को चलाना पड क्या हो चुका है सीजन को मतलब अब भी गर्मी हो रही है पूरे ये पूरे साल में सारे सीजन कुछ पुलट पुलट हो गए दो तिन महीने बारिज भी लेट हुई अभी ठंड होनी चाहिए लेकिन ठंड भी नहीं है गर्मी चल रही है अभी वैसे शाम को थोड़ी ठंड चल यह हम पहुंच चुके रोयल इंफिल्ड के शोरूम पे इस इज रितेश माइ ब्रदर फ्रोम अनधर मदर और जिचकी में बात कर रहा था वही है वो दोस्त जिसकी बाइक की आज हम लेने वाले है डिलिवरी तो चल यह मिलते हैं सीदा शोरूम के अंदर झाल झाल कर दो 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 झाल झाल फाइनले हमने डिलिवरी लेली है बाइक की जो की है रोयल इंफिल्ड कॉंटिनेंटल जीटी सिक्स फिफ्टी और हमारे रितेज भाई बाइक लेके आग गई जाते हुए फिल्हाल में हो रितेश खड़े है मेरे टेरेश पर रितेश जो है वो कुछ बातचीत करना चाहता है तो चलिए पूछते हैं उनसे ही कि हाव ही अचीव इस ड्रीम सो मिलते है रितेश भाई से और बात करते हैं उनसे हलो गाइस वेलकम तो एसे फेमिली थेंक यू फॉर सुमिद भाई कि वो उन्होंनों मुझे इतना सपोर्ट दिया और मेरे साथ भी आये और इतनी अच्छी तरह से हमने जो डिलेवरी मेरे ड्रीम भाई के लिए इसकी कहान सब्सक्राइब के लिए जीटी लेने रास्ते में रिटन में जीटी मेने चलाई है उना तक और उसी दिन मैंने यह ठान लिया था कि जिस दिन भी लूँगा यही बाइक लूँगा और फाइनली आज एक साल के बाद मैं यह ड्रीम अपना चेस कर पाया हूं और फाइनली आ सब्सक्राइब करने के लिए उस बंदे को उस आदमी को उसके लिए मैनद भी करने पड़ती है और ड्रीम के साथ डटे रहना पड़ता है तो ही आपका ड्रीम पूरा होगा और जो आज मैंने किया है वह आप लोग भी कर सकते हो सो बी इन यूर द्रीम सो आइम अलसो वेरी ग्लेड देट यू अचीवड यूर द्रीम थेंक यू मैं ब्रदर सो गाइज फाइनली रितेश की डिलीवरी लेके मैं भी काफी खुश हूँ और होप कि आपने भी वीडियो को एंजोई किया है अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को किजिए लाइक अपने फ्रेंड एंड फेमिली के साथ किजिए शेर एंड हाँ डों स्क्राइब एंड हाँ बाइब एंड हाँ